प्रकार के टोनिक इस्तिमाल करने से पहले उस दवाओं की जान करता है। प्रकारी होना बहुत ही अवश्क है। इसलिए आपको बोद्यनत संगपुस्पी दवाओं के बारे में जानकरी दी है। इसलिए इस दवाओं का असर आपको धीरे धीरे होता है लेकिन उससे आपको फाइदा मिलता ही है। उससे बनाते समय उसमें संगपुस्पी, ब्रामी, चीनी, साइट्रिक एसिड, पाने इस प्रकार के पदात्थों का इस्तिमाल क्या गया है। अब हम जानते हैं उसका सेबुन करने से हमें क्या फाइदा मिलता है। दोस्तो जोधि आप इस स्टोनिक का नियुमीतों तरीके से सेबुन करते हो तो उसमें आपको याद रखने की समुस्पार से छुटकर मिलता है। कुछ भी पड़ा लिखा याद करने के लिए आपको इस स्टोनिक का सेबुन करने से फाइदा मिलता है। एदास्त को मजबूत बनाने के लिए अशारदार माना गया है दोस्तो दिमाग का अच्छी तरह से पोशोख होने के लिए वो बहुत ही लाबदायोख है दोस्तो मानुसिक तनाओ को दूर करने के लिए और ठकान को दूर करने के लिए उससे मदद मिलती है दोस्तो उसका सेबन करने से आपको तबियत मजबूत रहती है उसके बाद जान लेता हूँ संग पुस्पी टोनिक को कैसे लेना चाहिए दोस्तो इस टोनिक को लेने के लिए आपको एक से दो चमबस टोनिक को गुन गुने पाने के साथ सेबन करना चाहिए उससे आपको जल्दी फाइदा मिलता है उससे आपको नियोमी तो मातरा में ही रहना चाहिए बरना आपको थोड़ा बहुत नुक्षान हो शकते हैं दोस्तो जोदि आपको भी एवीडियो पशंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और जोदि आप ऐशे वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेश करें ताकि हर वीडियो का जानकरी आपको मिलती रहें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद आपका दिन शुवर है